स्वागर्द आप सबका एक और नहीं T20 आई सिरीज के अंदर अब हर एक टीम फाइनल एक्जाम से फिले रिजिजन कर रही है आपको पता है T20 वल्ड कप स्टार्ट हो रहा अगले मैने से तो टीम्स याँ पे जोरो सोरो से थेयारे कर रही है तो बंगलादेस टीम आप पहुचिए USA के अंदर इस बंगलादेस टूर ओफ USA पहला T20 आई है जो खेला जाएगा प्रेरी व्यू क्रिकेट होस्टन के उपर मैच्स टाइमिंग रात के साड़े 8 बजे यह स्टेडियम टैक्सस के अंदर मौझूद है और बहुत ही प्यारा स्टेडियम है यह तो बहुत सी जी यहाँ पे डिसस करेंगे दुरू टीम्स यापर कौन से बॉक्स के अंदर टिक लागा ना चाती, क्या दिक्कत आरी ही टीम्स को इस match के अंदर team के experiment कर सकती है कौन से players को किस betting order पे खिलाएगी यह सब हम देखेंग और fantasy team बनाने की कोशिश करेंगे इनी points को मद्य नजर रखते हुए तो बहुत मजाएगा आपको बढ़िया series है, शांदार series है तो अब देखो यह series का picture देखते हैं जो पहला T20 आई है, यह किस मईगो खेला जाएगा जो भी हम cover कर रहे हैं उसके बाद दूसरा match खेला जाएगा 23 को फिर तीसरा T20 अंतिम मैच होगा 25 मईगो, सारे matches एक यह venue के उपर होने है Houston के उपर, तो let's see क्या होता है, शांदार series के अंदर मज़ाने वाला आपको और मेरे को भी यह ground देखो वाईस, आप कितना प्यारा stadium है यहाँ आप ऐसे 6 लगला ground बने हुए है और बीच में आपको यह दिख जाता है Prairie View Cricket Club का ground बहुत ही प्यारा stadium मज़ा है आपको, मैं कह रहो होना देखना है मैच देखते हुए बहुत सी चीज़ें आपर डिस्स करने लाइक है USA की team को आपने बहुत कम खेलते हुँ देखा होगा मैने भी USA team के बहुत कम matches cover करे है तो इनमें कौन superstar players का क्या role था रिसेंटली, series with EC, Vennie के उपर Canada के against इस तो बहुत सी चीज़ें आपर डिस्स करेंगे ठीक है फिर से मज़ा हैगा वो ही कहुँगा मैं टेलीग्राम चैनल जोइन कर लो फाइदा किया लाइनप्स के बाद कोई भी update आती मैं टेलीग्राम पर देदेता हूँ टेलीग्राम का लिंग में आपको description और नीचे comment section में दिया हुआ है पिछी रिपोर्ट देखते हैं जरा तो ये prairie view cricket Houston के उपर match है यहाँ पर हुआ था 7 April को recently match USA vs Canada की 5 match की series थी जिसमें से 1 match तो बारिज के कान रद्द हो गया 4 match यहाँ पर खेले गया 132 बना chasing team यहाँ पर 17.3 hours के अंदर target chase कर जाती है तो USA यहाँ पर 4 के 4 match दीती थी और बंगलादेशी सुमें के पर पहली बार खेलने वाली यह आति यह एक series है पहली बार यह दोनों teams के उच्छे में कोई series हो रही है ठीक है और सुनने में बता हूँ यह भी आया है जो ICC है वो USA को susvent कर देगी जैसे यह T20 World Cup होता है अजे बोड क्योंकि political interference बहुत ज़्यादा देखने को मिला जो अंतर गतिवीदिया होती है राजनीतिक की यह USA के cricket बोड में देखने को मिली है तो इस वज़े से इनको बैन किया जाएगा इस World Cup के बाद यह आपको ध्यान रखना है बैटिंग फर्स दो मैचेस जीते गए हैं चेस करते हो दो मैचेस जीते गए हैं USA का होम ग्राउंड है USA के अंदर मैच है आपने सुनोगा टैकसस यहां पर एक स्टेट की तरह है कम फर्मरी नहीं कहा है मैंने कहीं गूगल नहीं गया बस जितना मैंने सुन रखा है पढ़ा है कहीं किताबों में इस वज़े से बता रहा हूं प्रति और साढ़े आठके आसपास रंज बनते हैं उस वाणी गय ओपर गया उस वाशी बचावरी मैं पैस्ट न्हीफ नश घैला है उसुनόςुने आपने ग्यारा तो पहली बार मैं पैसर को हल्का सा ऽाADVAcस था अटवांटेश नीफूली बार मैं चौदा विचालें निकालें पैसर ने निकालें दस विकेट तो second innings में spin to win थोड़ा सा formula देखा गया राइट आम पीसर का 17, लेफट आम पीसर का 7 off spinners का अच्छा है बट लेफट आम orthodox spinners का 18 wickets थे चैने में भी हिला था जिसने एक wicket यहां पर निकाला था एक अब मैं आपको दिखाता हूँ पिछ की photo जब रिसनली यहां पर मैचेस होए थे कैनडा वाली सीरीज में तब यह ग्राउंट ऐसा दिख रहा था और यह पिछ यहां पर ऐसी दिखी थी तो देखते हैं कैसा वियो आता है इस गेम के अंदर वैसा ग्राउंड का वियू दे रहा आपको यह देखो यह तो इनिमेटेड डिजाइन है जो आपको देख रही है यह वाली फोटो यह अनिमेटेड है पूरी यह वाली तो ऐसा कुछ वियू दिखता है आप बहुत अच्छा ग्राउंड आए तो लेट सीज गेम में क्या हो आप तो कौन जीतर आप बता दे अगर आपको वैदर फोकास देखनी है तो मैं आपके लिए वो भी कर देता हूं यूस्टन इन यूसे वैदर हो तो भाई क्लियर है कोई बारिश के चांसस नहीं है कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है तो कैसे लगी है आप पिछ रिपोट गालिया भी देते हो कुछ तो लिखते हो तो लगता है कि इमोशन तो आ रहे है थोड़ी बहुत लिखना कुछ कमेंट सेक्शन में पढ़ूँ है मैं जुरूर आपके कमेंट्स यूसे में उनमुक चंद को नहीं पिक किया गया है कूरी अंड्रेशन और एंड्रू गौस ब रखेंगे हैं बड़े बड़ी बात क्या आती है बड़ी बात या रही है कि टस्कीन एमत को बंगलादेश की इस वाली सीरीज में रेस्ट दिया जा सकता है रेस्ट दिया गया है मैं जा सकता नहीं है दों टीम्स पहली बार फिट्स आफ करेगी यूसे मौनाग पटेल कप् डालता है कुवरिंडरेशन लेफ्टी बैटर प्लस लेफ्टाम विडियम फास्ट न्यूजिलेंड से आता है फिर आपको यहां पर सैडले वन शल्क विक दिखते है शल्क विक बहुत अच्छे क्रिगेटर है यह यह साउथ अफरीका से आए यह ठीक है बहुत अच्छी ब तरावालकर यह भी बहुत अच्छे गोटू बॉलरेस टीम के वन फ़ फाइनेस क्रिगेटर अली खान को कौन नहीं जानता सुपर स्टार के क्यार की टीम में भी रह चुका यह सीपियल खेलता है इसमें एक प्लेर डिजर्विंग है नितीश कुमार इसको खिलाय जा सकता ह बहुत अच्छा प्लेर है इवन यह जो शायन जांगीर है यह भी बहुत अच्छा क्रिगेटर है मैं के लिए खिलाता है मैं नियॉक के लिए मिजर लीग में बंगला इडिश की जरफ से सब आप जानते हो तांजित हसन बहुत अच्छे फॉर्म में उपन करता है सौमया सर बहुत को मौका दे सकती है अब देखता है मौनक पर्टेल पर जो होस्टन के अंदर मौजूद है तो आपर 268 चेस के उपर 50 किया फॉर्म देखो 268 पचास पिछली सेरीज इनकी वही रही थी लेटेस्ट चार एक नाबाद 5 दो चमाली 04 ठीक्था क्रिकेटर है कपता ना इ टेलर विगेड की बिंग भी गरेंगे वो टेलर का तीन मैचस में एक सो पंदर आरंज च्हावर बॉलिंग गरी है इसने हर गेम में बॉलिंग गराई थी कैनेडा की अगेंस्ट एक सो साट का स्टाइग रेट दो विगेट से 6.5 की एकॉनोमी है बैटिंग फर्स 39-54 चेस के उपर 22 फर्म की बात तरहें 39 रन एक विगेट, 24 रन एक विगेट, 22 रन, 4 रन, 0 रन, 14 रन तो फर्म हलका सा कंसर्न रहा था मैं अदि यसन इस गेम में खेलते हैं तो शायद इनका विगेट निकाल सकते हैं एंड्री ग्वास एक कमाव का क्रिकेटर है बैटिंग फर्स 18 चेस के उपर 40 की उसद है T20 करियर में वैनिग उपर 3 मैच में 111 रन बहुत स्टाइलिश प्लेयर है 57 बैटिंग फर्स 4 और 50 तेस पर फर्म देवो 4, 57, 50, 10, 4, 3, 95, not out, 28, not out, 0,5 बैटिंग फर्स 15, 34, नाबाद 2, 3, recent form बहुत जादा डिफ है तो आप चाहे तो ट्राइ कर सकते हैं बंगलादेश में भी आके खेला है रंगपूर राइडर्स के लिए बीपेल के अंदर 2, 3 मैचे से उसने खेले थे कूरी अंडर्स एट्वर्ड खेला है एक माथर प्लेयर है याट्वर्ड खेलने वाला इसने खेला था न्यूजलेंड की दरफ से वो 94 की पारी कौन बुल सकता है 2017 में जो आई थी 18, 04, 94, not out, chase के उपर 13 बैटिंग फर्स में की 28 की उसा था पूरे T20 के रियर में दो विगेट भी निकाला है गयने के उपर 3 मैच में 83 रंस है 28 बैटिंग फर्स जो 29 गिंदुम आया पच्छबन वाली पारी बहुत अच्छी दी तो रिसेंट फर्म ठीक है इतना में खाज भी नहीं कहूंगा बट वैल्यूबल ऐसेट हो सकता आपके लिए सैडले वन शल्कुविक चार मैच बैइ सही नाम बुला है मैंने बहुत गूगल गिया मैंने पांच मिंट दी इसके नाम को प्रणूंसेशन सीखने में चार मचस में 36 रंस अच्छ है विकेट है 9.5 की एकॉनमी है बैटिंग फर्ष 15 नाबाद, 13 नाबाद, चेस पे 8 और ये ऐसा प्लेयर है जो मार भी खाता है विकेट भी निकालता है, वरंस भी बनाता है जैसे हम देखते हैं शारदू टागूर है ना इसी तरह का क्रिकेट है रहे है वैल्यू दी जाता आपको कहीं ना कहीं से नॉस्तूज कैंजगी 4 में 4 विक्टे बहुत अच्छा स्पीनर है, पहले ये स्टिम के यहाई थे दो मैच अच्छा स्पेंचा बाइलिग में बालिंग 2 मैच में जिरो 48 रंस उस भी बैट है बैटिंग भी कर लेता है, जोडा नाबाद 0 विकट, 34 रान 4 विकट, 2 विकट, 0 विकट, 1 विकट बहुत इस ने बाइल एटर लाइक टी चार में पांच विगेट्स इस टीम का गूटू बॉलर बॉलिंग फर्स दो में तीन बॉलिंग सेकंड दो अली खान एक्सप्रेस पेस बॉटन होगा मलिंद कुमार थोड़े से स्लो खेलते हैं ये निसर्ग पटे लिए अच्छा प्लायर रह चुका इस टीम के लिए तीन मे के लिए भी खेल चुका है जी हां ये जाके खेलता है सीपिल में पहले खेलता था और वहां की जो विंडीस की सुपर फिफ्टी टूनामेंट होता सुपर फिफ्टी कप वहां पे भी खेलता था जाकी लीवड आइलेंड अगरा के लिए याद है मेरे को कवर किया था मैंने यही सेम डेटवर में होगा, बस केंजी की वरले डेटवर में जैस्ति सिंग भी आ सकता है सवामय सरकार, head to the venue, किसी ने नी खेला है स्टीम से, बस मैं फॉर्म की बात रूँगा, बगनादेश की तरफ से 17-41, 68-31, 11, moody player है, चल गया तो चल गया, रामबुरो से तामजीत हसन, यह बहुत ही consistent रहा था रिसेंटली, 2, 2, 2, 1, 1, 18, 67, not out, 39, 42, और बहुत बढ़िया जानम, इसो गेम में क्या करवाता है, हल्क optim candidate, आफ यह वाता मैं seriously कहूं, जं गेंग के इस य।ositionJean इस बात करें इस वन्ते के बारे महाँ भाँ हूं, जब आफ टीम को तरarseते हो बंगलाज़ेश के तो आपकोchaqij परसे नहीं दिखता हुआ एक सुपर स्टार प्लेर जाकी रली ये भी स्टार इन मेकिंग वाला प्रोग्रेस चल रहा है चोईस नबाच है चम्मालीस तेरा ग्यारा बारा इसका फॉर्म रहा है में मुद उल्लागा 54 नबाच 26 नबाच 28 नबाच और 29 नबाच फॉर्म रहा है जाद उसें 0 विकेट 2 रन 1 विकेट 6 रन 2 विकेट 2 विकेट 0 विकेट 19 रन देखते हैं जिम में वैसे तो वैसे में एक ही लेफटी है कुरी एंडरसन वालिंगर आ सकता है वैमुद शहखुदीन गोल्डन नाम था है रिसेंटली जिमबाब्बाबा वाली सिरीज में अच्छे विकेट निकाल लेता है विरिशन से मुस्ताफ इजर भी भाई बहुत इंपॉर्टन प्लेयर शरुफ में एँएंगर गया रहा है मैं थे एसन रडीनदास का फिर्म डिप रहा तेईस एक टैथिस शपन अबाद पांच जरो जरो 21 21 तांजी मचन शाकीब 0-1-2-1-3-5-3-2-0-1-3-2 परवे जोसेन इमाम स्टार्टिंग ओवर आपको श्रुफल मैंद यही सेफुद्दीन फिज डालता हो दिखेगा डेथ में फिज श्रुफल सेफुद्दीन मौनाक पतेल वैसे धिक्कातिन को किस से? उन्स इनिंग्स में 6-पार आउट किया है एडिसन बॉल में 104 लेखम निंग्स को 7-इनिंग्स में 3-बार आउट किया है लेफ्टाम ओर्टोक्स में 15-जार आउट किया है पिर आते एंडि गॉस अगेंस्ट लेफ्ट टाम पीजर साथ इनिंग्स में तीन बार आउट हुआ है 27 वाल में 31 लेफ्ट टाम आउट किया कोई इंटरसन वर्सेश शाकीब पाच इनिंग्स में दो बार आउट किया 31 गंदो में 40 रंस है मिलेंद कुमार नहीं है कोई खास मैच अप नितीश कुमार का रहा है लेफ्ट आम आउट रोडसन के सामने अच्छा क्रिक्रेटर है यह बहुत सालों से खेल रहा है तो यह दो ही नहीं शाकेब अगेंस कोरी 19 गेंस 27 रंस दो निंग्स में बार आउट किया है मेहमुदला वर्सेस कोरी 69 गेंस 47 रंस साथ निंग्स में दो बार चलता किया है कॉमन कैप्टन शाकी बलहसन, मुस्ताफी जूर्त वैद रिदोई और चैड लेवन शाल्क विक को भी आप कर सकते हैं बहुत अच्छा ओल्राउंडर है बैटिंग बालिंग से वैल्यू देखे जा सकता है बहुत अच्छा ओल्राउंडर साब के लिए रह सकते हैं से स्टार्ट करते हैं मौनाख पटेल एंड्री गोस और आपको एंप लेटिंग दास देखते हैं जिन में मेरे सबसे सबसे इंपॉर्टन प्लैर मेरे को लगे हैं एंड्री गोस जिस तरह से खेलते हैं बहुत अच्छा इंगा आते हैं साउथ अफरीका से लिटें दास को बैक कर सकते हैं मेरे को लग रहा है यहां सरकार और तांजीज फिर से उपन करें यहां से नजबनोशन शेनन तो तुए दूरीद वह अच्छे फॉम में तांजीज असन बहुत अच्छे फॉम में दो प्लैर आप सबसे पहले ले लो उसके बाद आपके पास आप्शन आ जाता है नजब मुलक और महमुद उल्ला का वैसे महमुद उल्ला का बल्ला बहुत अच्छा बूला है बट कई गेम्स में देखा गया उनकी उपर जाकी रली बैटिंग करने आ जा रहे है तो एक थोड़ा सा नेगीडिव पॉइंट श्रिफ यह है आप चाहिए तो किसी गो भी लि बॉलिंग कराने भी आता है हर गेम में मुश्ट ली समय सरकार प्योर हीट एमिस्टाइब प्लेयर लेफ्ट आम पेसर सोरब नेत्रवाल करूंगे वह उनके लिए थ्रेट हो सकते हैं बॉलिंग में टस्कीन अगर इस मैच में खेलते में टीम में पक्का लूँगा जस्मैन बॉलिंग सेकंड में बहुत अच्छी एक स्पेल डालके जा सकता है इसके नंबर्स भी अच्छी बॉल सेकंड में अच्छे रहे हैं बैटिंग भी कर लेता है हर्मिट सिंग तो आपको कही ना कहीं से कुछ वैल्यों मिल जाएगी राजस्तान रोल्स के लिए एपिल में ख देखने को मिल जाता है तो फिलाल मैं लेता हूं हरमिट सिंग को यह मेरी फाइनल टीम नहीं है मैं भी कह रहा हूं रिशाद उसमें मैंने ले लिया क्योंकि स्टेंग में बहुत सारे ऐसे प्लैयर्स जो अच्छा नहीं खेलते जो यह सामने टीम है यूए से कैप्टन मैं क कह रहा हूं कि बस मैंने बेस टीम आपको दिखाने के लिए बनाई है तो देख तरे स्टाइट जो जी आपसे मुलता हूं मैं आज शाम के आठ बजे विड़े टास और पिछ रिपोर्ट लव यू से सुन बहुत इंपोर्टन पिछ रिपोर्ट इसका प्री गेम शो देखन कुंगा पूरा तो जाहिन लव यू से सुन